तो इस वीडियो में मैं आपको ऑटो सेक्टर के ऐसे दो स्टॉक के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि ऑलरेडी आपके पास है तो ये स्टॉक के अंदर कहाँ पे एग्जिट कर सकते हो, किसी को फ्रेश एंट्री लेना है वो कहाँ पे ले सकते हैं और किसी को टारगेट बुक करना है वो कहाँ पे बुक कर सकते हैं और यहाँ पे आगे की चाल क्या होनी चाहिए, कंप्लीट एनालिसिस में टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की। यहाँ पे आप डेली बेस के ऊपर आपको बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहेगी, तो कोशिश करें यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने की। रही बात यहाँ मारुति के ऊपर आज ज़बरदस्त चार परसेंट की तगड़ी जंप आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देख लीजिए आज के ट्रेडिंग सेशन में देखोगे तो निफ्टी के अंदर आपको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, लगभग लगभग 130 पॉइंट के आसपास निगेटिव ट्रेड कर रहा है। तभी भी ऑटो सेक्टर का जो मारुति और आयसर मोटर जो स्टॉक है उसके अंदर आपको ज़बरदस्त सेल बाइंग देखने को मिल रहा है। तो ऑटो सेक्टर के अंदर काफ़ी दिन से एक मंदी का माहौल चल रहा था, लेकिन अभी धीरे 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 अपनी चाल उसने पकड़ ली है। सबसे पहले महिंद्रा एंड महिंद्रा स्टॉक आपको भागते हुए मिला था, फिर धीरे धीरे आयसर मोटर भागते हुए मिला था। अभी यहाँ पे आपको मारुति स्टॉक के अंदर भी अच्छी खासी आपको बाइंग देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है नवंबर के महीने में और दिसंबर के महीने में और जब तक फरवरी के महीने तक यहाँ पे आपको बाइंग देखने को इसलिए मिलती है क्योंकि यहाँ पे ऑटो सेक्टर के अंदर बहुत सारी यहाँ पे गाड़ी की सेलिंग होती रहती है, तो उसकी वजह से यहाँ पे जो कार की डिमांड है या कोई भी व्हीकल्स की डिमांड है वो नवंबर के बाद अक्टूबर के बाद यहाँ पे बढ़ती हुई देखने को मिलती है। उसकी वजह से स्टॉक के अंदर धीरे धीरे आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। और वैसे भी ये ऑटो सेक्टर के अंदर काफ़ी दिन से एक साइडवे रेंज के अंदर ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिल रहा था, स्पेशली फॉर मारुति। तो अभी ये एक बाइंग तो यहाँ से कंटिन्यू आपको देखने को मिल रही है। रही बात यहाँ पे ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये स्टॉक कितना धीरे धीरे यहाँ पे आपको जाते हुए देखने को मिल रहा था। तो यहाँ से मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस मैं टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। रही बात इस वीडियो के अंदर मैं एक भी कंपनी के कोई भी फंडामेंटल नहीं चेक कर रहा हूँ। कंपनी फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है, दोनों कंपनियां फंडामेंटल स्ट्रांग है। आयसर मोटर भी स्ट्रांग है, उसके बाद मारुति <clears throat> मोटर भी स्ट्रांग है और मारुति स्टॉक भी बहुत स्ट्रांग है। फंडामेंटल यहाँ पे चेक करने की जरूरत नहीं, एफ I H के आसपास एफ I H और डी I H और प्रमोटर सभी के पास ये स्टॉक होल्डिंग है और पब्लिक के पास भी ये स्टॉक होल्डिंग है। आने वाले दिनों में ये स्टॉक के अंदर क्या करके चलना चाहिए, आज लेटेस्ट यहाँ पे प्रीवियस हाई को ब्रेकआउट करते हुए देखने को मिल रहा है। और जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया उसके बेस के ऊपर देखोगे तो जब भी ट्रेंड लाइन के आसपास जब भी ट्रेड करता था तो ऊपर ही जाने की जरूर कोशिश करता था। यहाँ पे थोड़ा सा मैं झूम आउट भी करता हूँ ताकि आपको समझ में आएगा, तो देख लीजिए लगभग लगभग इसके आसपास ट्रेड कर रहा था। लगभग ये जो लेवल निकल के आ रहा है छः हज़ार चार सौ के आसपास निकल के आ रहा है, वहाँ से कंटिन्यू बाइंग स्टार्ट हो गई, फिर ऊपर गया फिर रिट्रेस, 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 ऐसे आपको ट्रेंड नजर आ रहा है। ओवरऑल ट्रेंड क्या है अभी यहाँ पे देखोगे ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर तो यहाँ पे अपने लो को कभी भी इसने नहीं काटा, अपने हाई को काट रहा जरूर है लेकिन लो को यहाँ पे नहीं काट रहा है। प्रीवियस लो को देखोगे तो यहाँ पे ये निकल के आ रहा है, उसके बाद ये निकल के आ रहा है और प्रीवियस हाई के हाई को ब्रेक करते हुए नजर आ रहा है, मतलब हायर हाई पैटर्न नजर आ रहा है और लोअर हाई पैटर्न यहाँ पे नजर आ रहा है। तो इस यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ, जो प्रीवियस हाईएस्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था लगभग लगभग यहाँ पे नौ हज़ार पचास के आसपास निकल के आ रहा था, वहाँ पे भी आपको ब्रेकआउट नजर आ रहा है। इसके बाद का जो रेजिस्टेंस कहाँ पे है वहाँ पे भी फोकस करूँगा। तो यहाँ से जो एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है, जो हाईएस्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो 9500 के आसपास निकल के आ रहा है। उसके बाद जो 9500 का लेवल था उसके आसपास दो बार टच किया, यहाँ पे एक बार टच किया, यहाँ पे एक बार टच किया, फिर बहुत ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिला था। लगभग लगभग 4000 तक ये स्टॉक आपको कोरोना बीच में आते हुए देखने को मिला था। लेकिन अब ये 9500 को भी क्रॉस करने की यहाँ पे तैयारी स्टॉक के अंदर चल रही है। आने वाले दिनों में ये स्टॉक आपको 11000 तक के टारगेट आपको यहाँ पे शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं। और लॉन्ग टर्म का व्यू है आपका यहाँ पे तो आपको 12000 तक के टारगेट आपको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। बिल्कुल आप होल्ड करके चल सकते हो इस स्टॉक के अंदर। और ध्यान में रखें एक गिरावट आती है यहाँ से तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। हो सके ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करने के लिए एक बार जरूर आएगा 9000 के आसपास, यहाँ पे फिर मार्केट ऊपर जरूर जाएगा। तो 9000 के आसपास किसी को फ्रेश एंट्री लेना है तो आप 9000 के आसपास आता है तो वहाँ पे आप फ्रेश एंट्री, फ्रेश एंट्री ले सकते हो ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर। फिर यहाँ पे शॉर्ट टर्म में यहाँ पे 11000 तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म का टारगेट यहाँ पे 12000 तक भी देखने को मिल सकते हैं। डीप में बाई करिए इस स्टॉक के अंदर जरूर डीप आएगा, डीप नहीं आता है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे ज़बरदस्ती बाई करने की। आपके पास यहाँ पे अच्छी कैपिटल है और आपको यहाँ पे एंट्री लेना है तो आप सी एम पी रेट से भी बाई करके चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन 9000 आता है तो वहाँ पे एक पोजीशन जरूर ऐड कर लेना। टारगेट यहाँ से 11000 तक के शॉर्ट टर्म में नया हाई लगाते हुए मिलेगा और जब भी नया हाई लगाएगा तो बहुत तेज़ी से भागते हुए नजर आएगा और 12000 का नेक्स्ट टारगेट यहाँ से आने वाले दिनों में आपको देखने को मिल सकता है। रही बात बॉटम से देखोगे तो कितनी परसेंट की रैली यहाँ से देखने को मिली उसके ऊपर भी फोकस करेंगे और उसके बेस के ऊपर आगे की चाल क्या होनी चाहिए यहाँ पे और कितने परसेंट का रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देख लीजिए अभी लगभग लगभग 43% का यहाँ पे ऑलरेडी रिटर्न दे चुका है। 43% लगभग बहुत अच्छा। मई के आसपास ये यहाँ पे लो लगा था और मई से देख लीजिए अभी अक्टूबर लगभग यहाँ पे देख लीजिए छः महीने के आसपास हो रहे, छः महीने के अंदर ये स्टॉक ने अभी 41% का रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। तो यहाँ पे मारुति के ऊपर जो एनालिसिस बताया टेक्निकल बेस के ऊपर बताया, यहाँ पे मैं कोई भी फंडामेंटल नहीं चेक कर रहा हूँ। फंडामेंटल ऑलरेडी ये स्ट्रॉन्ग कंपनी है, टेक्निकल बेस के ऊपर भी स्टॉक के अंदर आप जरूर एंट्री ले सकते हो। आयसर मोटर की बात करते हैं, आयसर मोटर भी ऑटो सेक्टर का स्टॉक है, इसके अंदर भी ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिल रही है। यहाँ पे भी फोकस करेंगे कि रैली कितने परसेंट की देखने को मिली थी। जय मारुति के अंदर देख लीजिए तो 42% के आसपास रैली देखने को मिला और यहाँ पे ऑलमोस्ट यहाँ पे 72% के आसपास रैली देखने को मिल रहा है। रही बात ऑटो सेक्टर के अंदर, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे रॉयल Enfield बहुत ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर आपको, रॉयल Enfield की बहुत अच्छी यहाँ पे आपको सेलिंग देखने को मिल रही है। उसकी वजह से इस स्टॉक के अंदर भी आपको अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल रही है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ, उसके बेस के ऊपर एनालिसिस करके बताऊंगा। तो इस लेवल के आसपास जब भी स्टॉक आता तो ध्यान में दीजिए, इस स्टॉक पे इस 2900 के आसपास जब भी स्टॉक जाता था तो वहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर आता था। यहाँ पे देख लीजिए सेलिंग प्रेशर आया, इसके आसपास गया, फिर सेलिंग प्रेशर यहाँ पे गया, फिर सेलिंग प्रेशर, फिर यहाँ पे नौ हज़ार दो हज़ार नौ सौ के आसपास गया, फीलिंग सेलिंग प्रेशर और 2009 के आसपास आया।
फिर एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। और 2900 का जो लेवल जैसे ही क्रॉस किया तो लगभग लगभग ये स्टॉक 3600 के आसपास पहुंच गया और अभी भी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ से क्या करके चलना चाहिए, देखो अभी आप सी एम पी रेट से बाय करके चलते हो तो ये स्टॉक अभी ओवरबॉट हो चुका है और जिसके पास ऑलरेडी होल्डिंग है तो आप बिल्कुल यहाँ पे 4000 के टारगेट के साथ आप कंटिन्यू कर सकते हो। और रही बात किसी के पास अभी ज़्यादा अमाउंट है और जो फ्रेश बाय करना चाहते हैं, बिल्कुल आप सी एम पी रेट से बाय करके चलिए, 4000 तक के टारगेट आपको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। लेकिन ध्यान में रखिए इस स्टॉक के अंदर 3200 के आसपास एक डीप आता है तो वहाँ पे आप एक बाइंग जरूर कर लेना। 3200 की एक बाइंग रहेगी और दूसरी बाइंग आपको 3000 से लेके 2900 के बीच में आपको नेक्स्ट बाइंग करना है। 3000 से लेके 2900 का जो रेंज रहेगा वो नेक्स्ट बाइंग रहेगा। मतलब मान के चलो आप अभी सी एम पी रेट से बाई कर चलते रहो तो ये आपके लिए फर्स्ट बाइंग रहेगी। सेकंड बाइंग आपके लिए 3200 के आसपास आपको सेकंड बाइंग करना है और थर्ड बाइंग आपको करना है 2900 से लेके 3000 के बीच में आपको थर्ड बाइंग करना है। और तीनों बाइंग होने के बाद मार्केट के ऊपर जो टारगेट रहेगा आयसर मोटर के ऊपर वो 4000 का रहेगा। रही बात स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी है, यहाँ पे कोई भी फंडामेंटल पे दिक्कत नहीं है। एफ I की और डी I की और प्रमोटर की यहाँ पे ज़बरदस्त होल्डिंग है और पब्लिक भी यहाँ पे बहुत अच्छी इंटरेस्ट आपको दिखा रही है। और देख लीजिए मार्केट के अंदर निफ्टी के अंदर गिरावट आ रहे हैं, बैंक निफ्टी के अंदर आज भी गिरावट आ रही है, तभी भी ये स्टॉक आपके डेट में ऑल टाइम हाई पे ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग बॉटम से 67% की रैली ऑलरेडी दे चुका है और अपने लो को बिल्कुल नहीं काट रहे हैं। अभी भी आप सी एम रेट से बाई करते हो तो 4000 के टारगेट यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। जो ऑलरेडी होल्डिंग है बिल्कुल यहाँ पे होल्डिंग बना के रखी है। जो फ्रेश बाई करना चाहते हैं वो अभी भी बाई कर सकते हो, लेकिन जब भी 3200 के आसपास डिप आता है तो बाई करके और ऐड कर लेना और 3000 से लेकर 2900 का रेंज आता है तो वहाँ पे एक पोजीशन जरूर ऐड कर सकते हो। तो ये आयसर मोटर के लिए लेवल रहेंगे आने वाले दिनों में। रही बात फंडामेंटल के ऊपर मैंने बताने की कोशिश किया, फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है और अभी भी देख सकते हो जो ऑटो सेक्टर के अंदर ज़बरदस्त बाइंग मिल रही है वो है सेल्स में ग्रोथ। तो ध्यान में रखिए जो भी ऑटो सेक्टर के अभी स्टॉक है उसके अंदर ज़बरदस्त आपको ग्रोथ नज़र आ रही है सेलिंग में, तो उसकी वजह से स्टॉक के अंदर बहुत ज़बरदस्त आपको बाइंग भी देखने को मिल रही है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर जो जानकारी दिया ऑटो सेक्टर के जो स्टॉक है, दो स्टॉक के ऊपर आयसर मोटर और मारुति के ऊपर बिल्कुल समझ गए होंगे। रही बात मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हो, जो एनालिसिस करूँगा वो 100% सही रहेगा। आप खुद का भी एनालिसिस करिए, सेल्फ एनालिसिस करिए, तभी स्टॉक के अंदर एंट्री लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।